श्री शिवाय नमस्तुभ्यम हर हर महादेव। दर्शकों, सोमवार के दिन इन पांच आसान उपायों को करने से भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसती है और व्यक्ति की मनवांछित इच्छाएं पूरी हो जाती है। वह जो भी सोचता है उसे वह आसानी से मिल जाता है। जो भी इच्छा होती है वह पूरी हो जाती है। कई बार कई कार्यों को करने के बाद भी उसमें सफलता हासिल नहीं होती है। ऐसे में आपको भगवान भोलेनाथ की पूजा अर्चना करनी चाहिए और उनकी शरण में जाना चाहिए। निश्चित ही आपकी वे समस्याएं हल हो जाती हैं और आपको सफलता मिल जाती है। अगर आपका व्यापार नहीं चल रहा है तो भी आपको भगवान भोलेनाथ की पूजा अर्चना करनी चाहिए। भगवान भोलेनाथ एक ऐसे देवता हैं जो भक्तों की हर बड़ी से बड़ी मनोकामनाओं को पूर्ण कर देते हैं और उनके कष्टों को दूर कर उनको सुख देते हैं और उनके जीवन में सुख समृद्धि आती है और माता लक्ष्मी की असीम कृपा उनके ऊपर बनी रहती है, जिसके चलते उनके घर में धन की कमी कभी नहीं आती है। सोमवार का दिन भगवान भोलेनाथ को समर्पित होता है। सोमवार के दिन भगवान शिव की पूजा करने और उनके कुछ खास उपाय करने से व्यक्ति की हर इच्छा पूरी हो जाती है और भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसती है। हिंदू धर्म में हर किसी दिन किसी न किसी देवता की पूजा अर्चना होती है। सोमवार के दिन भगवान शिव का दिन होता है। इस दिन भगवान शिव की पूजा अर्चना होती है। सोमवार का दिन भगवान भोलेनाथ का दिन होता है। जो भक्त भगवान भोलेनाथ को अपना इष्ट मानते हैं वे सोमवार के दिन का बड़ा बेसब्री से इंतजार करते हैं भगवान भोलेनाथ की पूजा अर्चना करने के लिए। जो भगवान भोलेनाथ की सच्चे मन से आराधना करता है, पूजा करता है, भगवान भोलेनाथ उस भक्त से बहुत जल्द ही प्रसन्न होते हैं और उसके जीवन में जो भी दुख परेशानियां होती हैं उनको दूर कर देती हैं। इसलिए सोमवार के दिन ये पांच उपाय करना बिल्कुल न भूलें। कहा जाता है कि अगर आप सोमवार के दिन ये उपाय कर लेते हैं तो आपके हर कार्य बिगड़े हुए होते हैं तो वे सफल हो जाते हैं। वैवाहिक जीवन में सुख शांति आती है और भक्तों पे शिव जी की कृपा बरसती है। इसलिए सोमवार के दिन सबसे पहले आपको पहला उपाय ये करना है कि आपको भगवान भोलेनाथ की सच्चे मन से पूजा अर्चना करनी है। सोमवार के दिन भगवान शिव की सच्चे मन से पूजा करने से जीवन में आ रही तमाम मुश्किलों से छुटकारा मिलता है। इसलिए सोमवार के दिन सुबह उठते ही स्नान आदि करने के बाद, अपने काम से निवृत्त होने के बाद भगवान भोलेनाथ की पूजा अर्चना करें और भगवान भोलेनाथ का कोई भी मंदिर आपके पास में हो तो उसमें एक लोटा जल और जल में थोड़ा सा कच्चा दूध मिलाकर भगवान भोलेनाथ को शिवलिंग पर अभिषेक करना बिल्कुल न भूलें। ऐसा आप प्रत्येक सोमवार करें। ऐसा करने से भगवान भोलेनाथ जल्द ही प्रसन्न होते हैं और जो भी दुख परेशानी आपके जीवन में आ रही होती है वे दूर हो जाती हैं। दूसरा उपाय ये है कि भगवान भोलेनाथ को कौन सी वस्तु अर्पित करें जिससे भगवान भोलेनाथ जल्द से जल्द प्रसन्न हो। सोमवार का दिन शिव पूजा के लिए समर्पित होता है। इस दिन भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करना बहुत ही शुभ माना जाता है। साथ ही इस दिन भगवान भोलेनाथ की शिवलिंग पर चंदन, अक्षत, बेलपत्र, धतूरा, दूध, गंगाजल, समीपत्र चढ़ाने से भगवान शंकर जल्द ही प्रसन्न होते हैं और भक्तों की मन वांछित इच्छाओं को पूर्ण करते हैं। तीसरा उपाय ये है कि भगवान भोलेनाथ को किन चीजों का भोग लगाना चाहिए। सोमवार के दिन भगवान शिव घी, शक्कर, गेहूं के आटे से बने प्रसाद का भोग लगाना चाहिए।
साथ ही सोमवार के दिन घी में अपने हाथ की तीन उंगलियों को डुबाकर भगवान शिव की शिवलिंग पर त्रिपुंड बनाना चाहिए। ऐसा करने से भगवान भोलेनाथ प्रसन्न होते हैं। भगवान भोलेनाथ की धूप दीप जला करके आरती करनी चाहिए और प्रसाद का वितरण करना चाहिए। ऐसा करने से शिव की कृपा होती है और भक्तों के सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। चौथा उपाय ये है कि सोमवार के दिन कौन से मंत्र बोलने चाहिए जिनसे व्यक्ति की मनवांछित इच्छाएं जल्द से जल्द पूरी हो जाएं। तो आपको बता दें कि सोमवार के दिन आप भगवान शिव के सबसे शक्तिशाली मंत्र महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें। इससे भगवान शिव बहुत जल्द ही प्रसन्न होते हैं और भक्तों की सारी मनोकामनाएं पूर्ण कर देते हैं। महामृत्युंजय मंत्र इतना शक्तिशाली होता है कि व्यक्ति को मृत्यु के मुंह से भी बाहर ले आता है। महामृत्युंजय मंत्र का जाप करने से भगवान भोलेनाथ प्रसन्न होते हैं। साथ ही भगवान भोलेनाथ को सोमवार के दिन गाय का कच्चा दूध भी भगवान शिव की शिवलिंग पर अर्पित करना चाहिए, उनका अभिषेक करना चाहिए। ये उपाय बहुत ही कारगर उपाय होता है। कच्चा दूध चढ़ाने से भगवान भोलेनाथ प्रसन्न होते हैं और व्यक्ति की मनवांछित इच्छाओं को पूर्ण करते हैं। पांचवा उपाय ये है कि सोमवार के दिन जरूरतमंद लोगों को दान करना चाहिए। सोमवार के दिन भगवान शिव की पूजा अर्चना करने के बाद, उनका ध्यान करने के बाद आप सफेद रंग के वस्त्रों का दान करें या फिर जरूरतमंदों को इस दिन सफेद रंग की कोई भी सामग्री भोजन में खिलाएं या फिर उन्हीं की सफेद रंग की कोई भी वस्तु उनको दान करें। ऐसा करने से कुंडली में चंद्र ग्रह की स्थिति मजबूत होती है और घर में सुख शांति बनी रहती है और महादेव की कृपा उसके ऊपर सदैव बनी रहती है। तो इसको उम्मीद है आज के ये उपाय आप लोगों को पसंद आए होंगे। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।